आज के समय में हर कोई जल्दी अमीर होना चाहता है चाहे तरीका कानूनी हो या गैर कानूनी लोग इस चक्कर में कानून को भी हाथ में लेने से नहीं हिचकते हैं जिसके चक्कर में आज कल काफी कॉंट्रोवर्सी भी देखने को मिल रही है जहां अक्सर गैर कानूनी ढंग से चीजों को पानी के जहाज से लाया ले जाया जाता है और फिर उनकी स्मगलिंग की जाती है और दोस्तों ये सारी चीज़ें केवल पानी के रास्ते ही नहीं बलकि सड़कों से लेकर हवा में उडने वाले हवाई जहास तक में लोग खूफिया तरीके से सामान को लाने ले जाने की कोशिश करते हैं ये लोग इतने शातिर होते हैं कि आप इनके स्मगलिंग के तरीके को देखेंगे तो आप हैरत में पढ़ जाएंगे पर ये लोग भूल जाते हैं कि कानून के हाथ उनकी सोच से भी ज्यादा लंबे हैं जो अगर चेकिंग करने पर आ जाए तो लोगों के कपड़े तक उत परवा देते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही इंसीडेंट दिखाने वाले हैं जहां पर स्मगलर्स ने सारी हदें पार कर दी दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं त प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दें तो शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड जिसे आप बिना स्किप किये अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तो हम समय से बहुत से लोग सिगरेट पीते होंगे एक आकड़े के मताबिक आज के समय में सिगरेट पीने वाले लोगों की संख्या एक बिलियन से ज्यादा है तभी तो उसकी डिमांड भी बहुत ज्यादा है और जिस चीज की डिमांड ज्यादा है उसकी स्मगलिंग तो होनी ही है इसी वजह से स्मगलर सिगरेट को एक जगा से दूसरी जगा ले जाने के लिए अलग-अलग तरकीब अपनाते हैं जहां एक बार तो यूक्रेनियन बॉडर गार्ड ने पेपर रोल के अंदर सिगरेट की स्मगलिंग पकड़ी आप देख सकते हैं यहाँ पर कित इतनी भी मेनत क्यों ना कर ली जाए कस्टम ऑफिसर एक बार फिर भी गलती कर देंगे लेकिन सर्विस डॉक की नाक बड़ी तेज होती है जो हर चीज को पहचान लेती है दोस्तों यहाँ पर तो स्मगलर्स ने ट्रक के ऊपर सिगरेट के बड़े बड़े पैकेट छिपा क एक्स्ट्रा लेयर बना दी थी ताकि कोई पहचान ही ना पाए लेकिन ट्रक के भारी वजन की वज़ा से आफिसर्स ने स्मगलर्स की ये चाल भी पकड़ ली जिसके बाद क्या निकला वो आप खुदी देख सकते हैं और तो और दोस्तों ये महतर्मा तो इतनी ज्यादा च आलाक निकली कि इन्होंने अपने कपड़ों के अंदर सिगरेट छिपा रखी थी और जब ऑफिसर्स ट्रक के फ्लोर से सिगरेट निकाल सकते हैं तो ये फिर इनके कपड़े हैं कितना टाइम लगेगा इन ऑफिसर को इनके कपड़े निकालने में वेल दोस्तों चीजों की स्मगलिंग करना वाकई में पैसे कमाने का असान तरीकों में से एक है लेकिन जब बात सोने की स्मगलिंग की आती है तब स्मगलर्स कुछ ज्यादा ही दिमाग लगाने लगते हैं वैसे भी दिमाग तो लगाने ही पड़ेगा ना भाई क्यूंकि सोना होता भी तो बहुत की अब जैसे कि आप हमारे भारत का ही ये केस देख लीजिए जहां पर बॉर्डर गार्ट को एक ऐसा शखस मिला जिसने अपनी पैंट और अंडर वियर के अंदर तकरीबन दो दशमलव दो पाउंड सोना छिपा रखा था इनकी ये चोरी पकड़ी ना जाए इसलिए उन्होंने सोने को पिगला कर स्मगलिंग करने की कोशिश की लेकिन अफसोस इतना दिमाग लगाने के बावजूद भी पकड़े गए और तो और दोस्तों ये तो कुछ भी नहीं है लोग वैक्यूम क्लीनर तक में सोना स्मगल करके ले जाते हैं जिसका नमूना आप खुद ही देख ल तब जाकर उन्हें असली खेल समझ में आया लेकिन यहां तो दोस्तों बिलकुल हदी हो गई क्योंकि इस आदमी ने स्टील के डोर क्लोजर के अंदर सोना चिपा रखा था आफिसर्स को इसके अंदर से सोना निकालने में काफी लंबा समय लग गया लेकिन हंत में उन्होंन समगलर्स को पकड़ लिया पर कुछ भी कहिए सोना समगलिंग करने का इनका ये तरीका वाकई में बड़ा समार्ट था दोस्तों जब बात समगलिंग की आती है तो लोग केवल सोना ही समगलिंग नहीं करते बलकि पैसों की भी हेरा फेरी करने में देर नहीं लगाते जहां स सबसे पहले आप ये देखिए कैसे कस्टम आफिसर ने मिठाई के डिब्बे के अंदर स्मगलिंग का सामान पकड़ा। असल में मिठाई के डिब्बे के अंदर फॉरेंड बिल्ट शिपाए गए थे ताकि पकड़े ना जाए। आपको अज़ का ये वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों अमीद करता हूँ कि हमारा ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दीजिएगा क्योंकि हम आपके ये रोज ही इस तरह के वीजगा है